कि नमस्कार किसान भाईयो मैं आंके त्यातव आपका इस यूटूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है किसान भाईयो जो अपने बैस या काव हम क्रोश करवाते हैं भूल से या उसको एया आए करवाते हैं तो ये बहुत ज्यादा चिन्ता का कारण रहता है कि आपका जो पशू है वो क्या बिन ठेरा या नहीं ठेरा आपको वह ही मैं आज तो जो नए बिल्कुल टिप्स है कि आप जिए बिन भाईयो को कैसे पैचान सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा तो अगर आप चैनल पर पह बाईयों तो शब्सेपह लिवात आती है कि जब आपने अपनी जो बहाईयों उसको ग्या बिन करवा लिया है तो उसके एक या दो दिन बाद तक अधगर है जो पतले पतले चिश्को आर्यान विद्यश्य वार्षा में कई जगर बार्वे का जता है या जो बिल्कुल चमक कि ले रिश्य से डालती रहती है तो गारेंटीड है निश्चित आपके वैस गया बिन नहीं है और आगर आपका पशू मान लीजिए यह दो एक दो दो दिन से साथ दिन तक गड़े जो तत्य बोला जाता है वो डाल रहे हैं कंटिनू एक दिन डालती है दो दिन डालती है तो शमझे लेजिए आपके जो बैस वो निश्ची दिक अब नहीं है और तीसरी बात है कि जब आपके बैस दस्चे पंदरा जिन के बीच में आगर टोक्या करती है टोक्या का मतलब होता है कि जो थन होते हैं वो पावस जैसे हो जाते हैं जैसे बैस पावशी हुई है तो जाते हैं तो भी समझे लेजिए आपके बैस है और इनका जो अब पॉच्चित आपको बते देता हुई आगर आपके बैस एक या तो दिन तक तीन-चार दिन तक जो आपका पतले पतले जिसको बाले में बोले जाते हैं वो नहीं दे रही तो आपका पसु निश्ची दिक बिने और अगर आपका पशो एक दिन या दो दिन तक केवल दो मोटी जेर हैं वो दे रही है उसके बाद बिलकुल कुछ नहीं दे रही तो आपका पसु निश्ची दिक बिने आपको जिनता करने कोई जोड़त नहीं है आपको बिने आपकी बशो और तीसरी बात है अगर तो समझ लीजी। आपके पशुय संदिंगे को चुंता करना का दोस्तों एसे ही और इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए इस संयल को सब्सक्राइब जयरेगी। किजी और शीमा पर्दवान खेत में किशान दो बाई लगे यह उनको बार बार दन्यावाद दन्यावाद